आपने मुझे सदन में बोलने का मौका दिया इसका मैं बहुत-बहुत अभारी हूँ धन्यवाद कल प्रधानमंत्री जी ने अपने भाशन में विपक्ष के बारे में बोला था कि विपक्ष अंदोलन की बात कर रहा है मगर जो क्रिशिक आनून है उनके कॉंटेंट के बारे में और उनके इंटेंट के बारे में विपक्ष नहीं बोल रहा है तो मैंने सोचा आज प्रधानमंत्री जी को खुश करें खुश करें और जो तीन किसान के बिल हैं खेती के बिल हैं उनके कॉंटेंट का और इंटेंट का कि बात करें हाँ बजट पर बोलेंगे बजट पर बोलेंगे आप शान्त हो जाएए फिर किसान का मुद्धा भी बजट का मुद्धा है आप उनका आदर कीजिए तो बात है कि इन तीन कानूनों का कॉंटेंट और इंटेंट क्या है तो पहले कानून का कॉंटेंट कोई भी व्यक्ति तो पहले कानून का कॉंटेंट क्या है पहले कानून का कॉंटेंट है कि कोई भी व्यक्ति देश में कहीं भी कितना भी आनाज सबजी फल खरीद सकता है जितना भी खरीदना चाहता है खरीद सकता है तो अगर खरीदी देश में अनलिमिटेड खरीदी होगी तो मंडी में कौन जाएगा मंडी में कौन जाके खरीदेगा तो पहले कानून का कॉंटेंट मंडी को खतम करने का है इसका लच मंडी को खतम करने का है दूसरे कानून का कॉंटेंट क्या है कि बड़े से बड़े उद्योग पती जितना भी अनाज जितना भी फल जितनी भी सबजी स्टॉर करना चाहते है वो स्टॉर कर सकते है कोई लिमिट नहीं जितना वो हौट करना चाहते कर सकते है दूसरे कानून का कॉंटेंट Essential Commodities Act को खतम करने का दूसरे कानून का कॉंटेंट जमा खोरी को अनलिमिट्ट तरीके से हिंदुस्तान में चालू करने का अब तीसरा भी कानून है तीसरा कानून का कॉंटेंट जब एक किसान हिंदुस्तान के सबसे बड़े उद्योग पती के सामने जाकर अपने अनाज के लिए अपने सबजी के लिए अपने फल के लिए सही दाम मंगे तो उसे अदालत में नहीं जाने दिया जाएगा तीसरे कानून का कॉंटेंट आपको याद होगा स्पीकर सर्व दर्दे क्यों दर्दे क्यों सुणा हो तू हिल्या संतर पार देगा तो सोण अपने लिए स्पीकर सर्व कि आप बजट फैमिली प्लानिंग का आप बजट पर बात करें कि आप सालों पहले सालों पहले फैमिली प्लानिंग का एक नारा था आपको याद होगा हम दो हमारे दो कि अब मैं इंटेंट की बात करता हूँ कानून के इंटेंट की बात आज क्या हो रहा है जैसे करोना दूसरे रूंप में आता है वैसे ही यह नारा दूसरे रूंप में आया है कि आज इस देश को चार लोग चलाते हैं और जैसे उस टाइम उस टाइम नाम सब जानते हैं नाम सब जानते हैं आप बोलो हम दो हमारे दो यह किसकी सरकार है हम दो हमारे दो की तो पहले कानून का intent बताता हूँ पहले कानून का intent कि हमारे दो मित्रों में से एक जो सबसे बड़ा मित्र है उसको पूरे हिंदुस्तान के अनाज फल और सबसी को भेचने का अधिका यह है पहले पहले कानून का intent नुकसान किसका होगा नुकसान थेलेवालों का होगा नुकसान छोटे भी अपारियों का होगा नुकसान जो लोग मंडी में काम करते हैं लाकों लोग उनका होगा अब चलिए दूसरे कानून की intent की बात करते हैं दूसरा कानून का intent दूसरे मित्र की मदद करने का है दूसरे मित्र का पूरे देश में अनाज फल और सब्सक्राइश का मनौकी मनौपली ने जारी है अब आज फूसरा मित्र चालेश प्रतिशाद हिंदोस्तान का अनाज अपने साहिलों में रखता है यह कॉंग्रेस पाइच्टी पैठक नहीं है यह सदन है और सब्सक्राइब साहिलों में रखतेगा यह कोई यह सबाब नहीं है प्रधान संत्री कहते हैं सब्सक्राइब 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 मैं बता रहा हूं एक भी बेटी माने सदस्य प्रधान मंत्री कहते हैं ति मैंने है यह आपने जिया है तीन सब्सक्राइब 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 और एग्रिकल्चर का है अब बजट चालिस प्रतिशद आबादी इस पे जीती इससे जीती है चालिस लाग करोर रुपे का धंदा है इसमें किसानों को फाइदा मिलता है तो दूसरे कानून का थोड़ा मैं इंटेंट समझा देता हूं दूसरे कानून का इंटेंट है पानी दो पानी घर जाएगा पानी दो दूसरे कानून का इंटेंट है कि एक व्यक्ति को आप पूरे देश के अनाज की स्टॉरिंग की मनापली दे दो और जब किसान अपने अनाज के लिए सही दाम मांगने जाएगा तो जिसके पास स्टॉरिज की मनापली होगी वह मार्केट में अनाज डालेगा किसान से कम से कम पैसे में खरीद करेगा और जब वही किसान कंजूमर बनके अपने ही माल खरीद में जाएगा तो वही व्यक्ति अपने गोदाउन से अपने गोदाउन। कि इस देश के जो रीड की हटी है किसान मजदूर चोटे दुकांगार भी आपारी उस रीड की हटी को तोड़ के तुक्डे करके दो मित्रों को दे दू सरूल 218 Sir, Rule 218 Sir, Rule 218 Sir, Rule 218 Sir, Rule 218 Sir, Sir, the Debate on Appropriation Bill shall be restricted to the matters of the public importance or administrative policy employed in the grants covered by the bill which have not already been raised विल्ट रलेम धास भाडाश्ट रावा बाड़ा नहीं भी बाड़ कर रादा सर्थ कर अधान आपानुरा रावनुट विज्ट अवर्जाय। यद बाड़ कर रुट रहते हैं एक हैं एक बाड़ि करद से कि बाड़ि जा कमेडमिया हैं पर बोटेशा तर आप मैं कर दिया तर आपको डिश्टरबैंस कर आप बोले दीजी रहे हैं आप को ही रूल बता रहे हैं कि आप को ही रूल बता रहे हैं है कि अधिर है अधिरंजन जी बादर टेर्ट इसन तो धिस अधिर डिंटावर्ट इस डिसन अधिर टाभ टॉप्त अधिर लेटर दिशकर सङर्दर दिवलॉब दीज़नल वाइड दिशकर आजियोग इनलो जनाशम पोइड दिसकर संव पोइडिकू इनलो इस थे शाज आप म्हें जिवलॉड पोइड हुड दिसकर संव गूल पॉबॉड, इसकर संव जनाशम पॉड पॉड जोनी कि अच्छे दादा सभ दो कर रहा कोड़ीच सभ आपकोई आपकों लेफ कि अधिश दिवेब के ऐंगा confirmat अ इन लाड में का सुटियागा। मिनिस्टर सार शांटी मंत्री शोर डाल रहे हैं मंत्री वैसा कभी हुआ नहीं मंत्री भाग रहे हैं अब ही तो हम दो हमारे दो वह आपको याद होगा वह फोटो होती थी चार हम दो हमारे दो क्यूट से चेहरे थे सुन्दर सुन्दर चेहरे मोटे मोटे चेहरे हम दो हमारे दो खेद इस से होगा क्या जब ये कानून लागू होंगे तो जो इस देश के किसान है इस देश के मजदूर है छोटे वियापारी है इनका धंदा बंद हो जाएगा इन में से किसानों की खेद चली जाएगी किसान को सही दाम नहीं मिलेगा छोटे दुकानदारों की दुकान बंद हो जाएगी और सिर्फ सिर्फ दो लोग हम और हमारे हम दो और हमारे दो इस देश को चलाएंगे हिंदुस्तान का फूड सीकेरिटी का सिस्टम है वो नश्ट हो जाएगा और पहली बार सालों बाद एक बार फिर पहली बार हिंदुस्तान के लोगों को भूख से मरना पड़ेगा रूरल एकॉनमी नश्ट हो जाएगी और ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा ये नई चीज नहीं है ये आप मत सोचिए कि ये नया अटेम्ट है पहला आटेम्ट है ये पहला नहीं है ये काम प्रदान मंत्री ने हम दो हमारे दो के लिए पहले नोट बंदी में शुरू किया था पहली चोट नोट बंदी थी आइडिया किया था गरीबों से, किसानों से, मज़दूरों से उनका पैसा लो बैंक में डालो और हम दो हमारे दो के जेम में डालो स्माल मीडियम सेक्टर को खतम कर दिया किसानों को बरबाद कर दिया पहा नहीं रुके फिर गए जी एस्टी गबड़ सिंग टैक्स पाच अलग-अलग टैक्स और फिर से उनी बिचारों पर आक्रमन उनी किसानों पर उनी मज़दूरों पर उनी व्यापारियों पर आक्रमन फिर करोना आता है करोना के समय मजदूर चिला चिला के कहते हैं हमें बस का टिकेट दे दीजिए हमें ट्रेन का टिकेट दे दीजिए नहीं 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 तुम्हें नहीं मिलेगा तुम पेडल घर जाओगे मगर टैक्स माफ जरूर होगा जरूर होगा माननी सदर्षय से भी आगरे कर रहा हूँ, इधर भी आगरे कर रहा हूँ, माननी सदर्षय आज बजट पर चर्चा है मैं आ रहा हूँ सर बजट पे सर मैं आ रहा हूँ बजट पे, मैं सर पाँच मिनट में बजट पे आ रहा हूँ, मैं फाउंडेशन लगा रहा हूँ अभी फाउंडेशन तो पहले नोट बंदी, फिर जी एस्टी, फिर करोना के समय, उन्हीं चार पाँच दस लोगों को पूरा पूरा कर्ज़ा माँग, दस लाग करोर रुपे हैं जो भी आप कर्ज़ा माँग, मगर हुआ क्या, हिंदुस्तान का रोजगार का जो सिस्टम है, जो स्मॉल और मीडियम इंडिस्ट्री है, वो खतम हो गई, आज ये देश रोजगार नहीं पैदा कर सकता है, सीदी सी बात, और आज नहीं, कल भी ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा, क्योंकि पैदी तोड़ी है, मगर ये मत समझेए, कि ये किसानों का अंदोलन है, ये किसानों का अंदोलन नहीं है, आपको बात अभी समझ नहीं आई है, ये देश का अंदोलन है, और ये किसान सिर्फ रास्ता दिखा रहा है, किसान अंदेरे में तौर्च दिखा रहा है, और एक अवाज से ये पूरा देश उटने वाला है, पूरा देश एक अवाज से हम दो हमारे दो के खिलाफ उटने जा रहा है, और ये याद रखिये मैं कह रहा हूं लिक के ले लीजिए आप सोचते हो कि हिंदुस्तान के किसान को मजदूर को छोटे दुकानदार को अपने पैसे से अपने धन से परे कर सकते हो ये आप सोचते हो आप ये सोचते हो आप लिक के ले लो मुझसे किसान एक इंच पीछे नहीं हटने वाला है किसान आपको हटा देगा मजदूर आपको हटा देगा छोटा दुकानदार आपको हटा देगा मगर वो पीछे एक इंच नहीं हटने वाला आपको कानून वापिस लेना ही पड़ेगा अब बात करते हैं बजट की जब बजट पर बात चीट करने का की बात उठी थी प्रेजडेंड एडरेस पर बात करने की बात उठी थी तो हमने कहा था विपक्ष ने कहा था हमें किसानों के आदर करने के लिए किसानों के subject पर अकेला बोलने दीजिए एक साथ हम सम्मिलके किसानों के मुद्फे पर बोलेंगे स्पीकर सर ने सरकार से पूछा और सरकार ने कहा नहीं किसानों के मुद्धे पार चर्चा नहीं होगी बजट पे होगी और प्रेसिडेंट अड्रेस पे होगी अलग चर्चा किसान के मुद्धे पे नहीं हो सकती तो प्रोटेस में मैं कह रहा हूँ मैं बजेट पे आज यहां टिपनी नहीं करने वाला हूँ मैं आज सिर्फ किसान के मुद्वे पे बोलूँगा और उसके बाद मैं अपना मूट चुप कर दूँगा अंत में मैं कहना चाहता हूँ कि जो 200 किसान शहीद हुए उनकी इन लोगों ने उनको इन लोगों ने श्रदानजली नहीं दी मैं सब सांसदों से कहना चाहता हूँ मैं अपने बाशन के बाद दो मिनट शहीदों के लिए मौन रहूंगा आप मेरे साथ खरे हो जाएए धन्यवाद बाद बाद चाहता हूँ एक मिन्यवाद माने मानय सदह सदह सगन मानय सदह सगन मानय सदह सगन को चलाने के जिम्म्यदारी आपने मुझे दिये और को भी मानिय सदर्श कहेगा मैं आज उत्राखंड पर मरे लोगों पर श्रधान जली अपित करता हूं कोई कहेगा कि मैं आज बोर्डर पर मरे श्रधान जली तो यह जिम्मेदारे आपने मुझे दिये आप बोलने हैं तो